Hi guys, welcome back to another video. आज हम बात करने वाले हैं मेरे सबसे बेहतरीन या फिर कह सकते हैं मेरे सबसे फेवरेट डीएसएलआर के बारे में, वो है कैनन के 6D Mark 2 के बारे में। इस कैमरा के बारे में मैं काफ़ी सारे कमेंट्स पढ़ता रहता हूँ अपनी वीडियो में कि सर आपने कैमरा यूज़ किया, ये कैसा है, ये 2021 में हमें लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, फोटोग्राफी में अच्छा है या फिर वीडियो में अच्छा है, वेडिंग के लिए लें या ना लें। सारे सवालों के जवाब आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाले हैं, क्योंकि ये कैमरा मैंने ढाई साल यूज़ किया और ढाई साल का मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है वो पूरा मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, सो that आपको आइडिया हो जाएगा कि कैनन के 6D Mark 2 आप अगर लेते हैं तो आपको कैसी परफॉर्मेंस मिलने वाली है। मैंने इस कैमरा को हर तरीके से यूज़ किया, वेडिंग, वीडियो, यूट्यूब, हर चीज़ में ऑलमोस्ट। तो करते हैं इस वीडियो को शुरू और देखते हैं किस तरह का कैमरा है ये, मेरा क्या रिव्यू है इसका 2021 में लेने के बारे में।
जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy.
तो सबसे पहले बात करते हैं कि इस कैमरा की स्पेसिफिकेशन हमें क्या मिल रही है, कितने मेगापिक्सल का कैमरा है, बाकी सब चीज़ें कैसी है। तो हमें इस कैमरा में मिलता है 26.2 मेगापिक्सल का इमेज सेंसर, और इसके अलावा फोकस पॉइंट्स के लिए अगर हम बात करें फोकसिंग के लिए तो 45 आपको क्रॉस टाइप फोकस पॉइंट्स मिलता है, जो कि काफ़ी लाजवाब है, अच्छे से फोकस करवा देते हैं। इसके अलावा आईएसओ है 100 से लेके 40,000 तक, यानी कि आईएसओ सबसे ज़्यादा काम आता है, जैसे कि आपको पता होगा लो लाइटिंग सिचुएशन में जहाँ पे लाइट बड़ी कम होती है और कैमरे को अपनी पावर यूज़ करनी पड़ती है कि हाँ हमें खुद से एम्पलीफाई करके पूरी पावर देनी पड़ेगी लाइटिंग में, तो उस तरह की सिनेरियो में भी ये कैमरा काफ़ी हद तक बढ़िया परफॉर्म कर जाता है। हाई स्पीड शूटिंग के लिए आपको 6 फ्रेम पर सेकंड की हाई स्पीड शूटिंग मिलती है, यानी कि एक फ्रेम में 6 फोटो आप लगातार शूट कर सकते हैं इस कैमरा से। तो ये तो हो गई फोटोग्राफी की स्पेसिफिकेशन। और वीडियो की बात करें तो इस कैमरा में आप video full HD video 60 frame per second की स्पीड पर शूट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया ओवरव्यू। अब आते हैं मुद्दे पे, अब बात करते हैं कि मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा और फिर इसको देखते हैं कि कैसा ये बेस्ट है, किस सिचुएशन में बेस्ट है, किस सिचुएशन में ये बेकार है। अब गाइज ना हम एक काम करते हैं, हम इस कैमरा को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक वीडियो के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं आपको दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से, दोनों के नजरिए से बताऊंगा कि ये कैमरा किस चीज में बेस्ट है, किस में नहीं है। तो सबसे पहले ना बात करते हैं फोटोग्राफी के बारे में और इसकी खास बात और जो बेकार बात है वो मैं आपको बता दूं फोटोग्राफी के मामले में। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मैंने इस कैमरा के साथ क्या क्या शूट किया। तो मैंने ढाई साल में इसके साथ वेडिंग शूट करी, ट्रेडिशनल, कैंडिड और इवेंट शूट करे और कॉर्पोरेट शूट्स भी करे, म्यूजिक वीडियो तो शूट करी थी, बट फोटोग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने ये सारी चीज़ें शूट करी। अब मुझे इस कैमरा में खास बात क्या लगती है और ये 2021 में अगर आप लेते हो तो क्या क्या खास बात आपको मिलने वाली है इस डीएसएलआर में। तो सबसे बढ़िया मेरे को लगता है इसके focus points, 45 cross type focus points है, बहुत तेज फोकस करते हैं, आपको फोकस करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। लो लाइट में भी मैंने जब इस पर काम किया तो मेरे को काफ़ी मज़ा आया और सिंगल पॉइंट फोकस तो मज़ा आ जाता है। आप कहीं सिंगल पॉइंट फोकस जब इसका यूज़ करेंगे तो काफ़ी आपको अच्छा लगेगा। आप मेरे ट्रेलर में भी देख रहे होंगे कि मैंने इसके साथ काफ़ी तरह के लेंसेज अटैच कर रखे हैं, मैंने गिम्बल में भी इसको यूज़ कर रखा है। तो ऑलमोस्ट हर तरह की सिचुएशन में मैंने इसको यूज़ कर रखा है और फोटोग्राफी के मामले में ये कैमरा मेरे को बहुत बढ़िया लगता है। तो अगर मैं बात करूँ इसके रिव्यू की, तो अगर आप ये कैमरा फोटोग्राफी में वेडिंग शूट करना चाहते हो, कैंडिड करना चाहते हो या फिर आ, किसी भी तरह का इवेंट शूट करना चाहते हो तो इस प्राइस रेंज में डीएसएलआर बहुत बेस्ट है। जिस भी प्राइस रेंज में आपको मिल रहा है बहुत ही बढ़िया प्राइस है और इसके हिसाब से मतलब 2021 के हिसाब से फोटोग्राफी में एज ए DSLR इसमें मेरे को कोई खास कमी नहीं लगी कि मेरे को इस कैमरा को रिजेक्ट करना पड़े। मतलब अगर मेरे को DSLR लेना होता और मेरा बजट जितने का ही है उतना ही होता तो मैं इसको पक्का लेता। मैंने इसको इसलिए बेचा क्योंकि मेरे को आर सिक्स पे शिफ्ट होना था और मेरे को वीडियो परफॉर्मेंस और भी अच्छी चाहिए थे। इसके अलावा इसमें I S O power जो है ना, I S O maximum जब मैंने इसको यूज़ किया तो I think पाँच हज़ार तक अच्छा झेल जाता है, पाँच हज़ार मैक्सिमम। इससे ज़्यादा I S O करते ग्रेन्स आने ज़्यादा शुरू हो जाते हैं। तो ये एक मेरे को जो है माइनस पॉइंट लगता है कि जब आप I S O ज़्यादा बूस्ट करते हो, वो तो खैर हर कैमरे में ऑलमोस्ट होता है, बट I S O ज़्यादा बूस्ट करने पर इसमें नॉइज़ आती है, बट पाँच हज़ार भी काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। मैं तो कोशिश करता था कि दो हज़ार से ऊपर ना करूं बूस्ट, क्योंकि मैं लाइटिंग इतनी अच्छी करता था कि मेरे को I S O boost करना ही नहीं पड़ता था। तो ये कैमरा में अगर आप लाइटिंग कमाल की दे दो ना तो ये बहुत अच्छी क्वालिटी निकाल सकता है। अब ये तो हो गया गाइस जो मेरा एक्सपीरियंस था, बट मैं आपको इसके अब सैंपल दिखाता हूँ जो मैंने इससे शूट किया और उससे आपको आइडिया होगा कि इस कैमरा से मैंने कैसी क्वालिटी निकाली। इसके साथ मैंने eighty five M M lens भी यूज़ किया, सेवेंटी टू टू हंड्रेड भी किया और किट लेंस भी किया, तीनों लेंस यूज़ करें, उससे आपको आइडिया होगा। तो ये है कुछ फोटोज़ की क्वालिटी जो अभी आपके सामने आ रही है।
Don't waste your time, keep fighting. Even if you drift and fall, look them up and still stand tall. Believe yourself and keep on running. Don't look back, stay dreaming.
तो ओवरऑल फोटोज़ में अच्छा है गाइज, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस कैमरा से कैसी आउटपुट निकालते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे मैंने लोगों को देखा उनको सही कैमरा सेटिंग्स नहीं आती, वो अच्छे कैमरा से भी बढ़िया काम नहीं कर पाते। तो मैं इस कैमरा से काफ़ी अच्छे कलर्स और काफ़ी अच्छी जो है इमेज क्वालिटी निकाल पाता था। जब मैंने इसे यूज़ किया तो मेरे को बहुत मज़ा आया था। तो DSLR सेगमेंट में ये कैमरा बहुत बढ़िया है फोटोग्राफी के मामले में। अब बात करते हैं वीडियो शूट के मामले में कि वीडियो में कैसा परफॉर्म करता है। अब वीडियो में अगर मैं बात करूँ तो मैंने इस कैमरा से शूट करी है music video, corporate videos, wedding भी काफ़ी हद तक शूट करी है। मैं ज़्यादा वेडिंग वीडियो में शूट करता नहीं था, बट मैंने स्टार्टिंग में काफ़ी करी थी। तो पूरा शूट करने पर जो मेरा एक्सपीरियंस रहा वो कुछ इस तरह से है गाइस। देखो, अगर आप ये कैमरा दो हज़ार इक्कीस में लेने की सोच रही हैं तो आपको ये कैमरा वीडियो में थोड़ा सा वीक लगेगा, क्योंकि वीडियो में सिर्फ full H D video sixty frame per second की स्पीड पर शूट कर पाता है। अब ये कैमरा फ्यूचर प्रूफ नहीं है, अगर आपको फोर के वीडियो में कल तक शूट करना पड़ा आपको फिर से नया कैमरा लेना पड़ेगा। और आज के टाइम में फोर के काफ़ी हद तक नॉर्मल हो चुका है, इवन साठ सत्तर हज़ार वाले कैमरा में भी फोर के का फीचर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं ये कैमरा थोड़ा सा जो है वीक पड़ जाता है वीडियो के मामले में। इसके अलावा इस कैमरा में स्लो मोशन का भी फीचर नहीं है, जो कि बहुत ही ज़रूरी होता है, स्पेशली जब आप सिनेमैटिक वीडियो शूट करते हैं तो स्लो मोशन काफ़ी ज़्यादा काम आता है। तो इस कैमरा में आपको स्लो मोशन भी नहीं मिलता, तो वीडियो में ना तो स्लो मोशन है ना ही फोर के वीडियो है। और फोकसिंग जो है वो दिन में अच्छी करती है, जहाँ तक आपको अच्छी लाइटिंग मिल रही है बढ़िया काम करेगा, नो डाउट। फुल एच डी में भी बहुत अच्छा क्वालिटी देता है, बट जहाँ पे लाइटिंग ज़्यादा लो हो गई और आपने किट लेंस लगाया, वाइड अपर्चर नहीं है, तो वहाँ थोड़ा फोकस हंट का इशू इस कैमरा में देखने को मिलता है। और जो बिट रेट है वो थोड़ा सा कम है इस कैमरा का एज कंपेयर टू आज के टाइम पे जो मिररलेस कैमरा आ रहे हैं। तो ये एक वजह है मैं आर सिक्स में शिफ्ट किया मैंने। एक तो मेरे को अपग्रेड करना था, जाहिर सी बात है मेरे को DSLR से मिररलेस पर आना था। इसके अलावा इस कैमरा में फ्यूचर प्रूफ नाम की चीज नहीं थी वीडियो के मामले में, दैट्स वाई मैंने कैमरा सेल आउट कर दिया। तो वीडियो में गाइस हमें कुछ ये इशू देखने को मिलते हैं। मैं आपको कुछ वीडियो के सैंपल्स दिखाता हूँ इसके फुल एच डी वीडियो के, जिससे आपको आइडिया होगा कि ये वीडियो में कैसा परफॉर्म करता है।
Fly away to the sky, shining bright like a shadow, shine, dreaming high like the stars, dancing through with the cloud. And every day we search a meaning.
अब सवाल ये आता है कि ये जो कैमरा है ये किसको लेना चाहिए, किस सिचुएशन में लेना चाहिए, ये कैमरा किस चीज़ में बेस्ट है। तो गाइज देखो, अगर आपको प्रोफेशनली फोटोग्राफी करनी है और आपका टेस्ट डीएसएलआर का है, आप डीएसएलआर से wedding shoot, event shoot, allrounder shoot करना चाहते हो, ऑलमोस्ट हर तरह का, वाइल्ड लाइफ को छोड़ के, क्योंकि इसमें फ्रेम पर सेकंड कम है, छः फ्रेम पर सेकंड की स्पीड है तो वो थोड़ी कम है। इसके अलावा हाई स्पीड शूटिंग को छोड़ के आप किसी भी तरह की फोटोग्राफी करते हो तो ये कैमरा काफ़ी बढ़िया, प्राइस के अकॉर्डिंग इस डीएसएलआर में काफ़ी अच्छे फीचर्स, काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी आपको देखने को मिलती है, नो डाउट। चाहे बात हो कलर्स की, चाहे बात हो सैचुरेशन की, ओवरऑल कंट्रास्ट की, मतलब आप अच्छी सेटिंग्स करके इस कैमरे से बढ़िया आउटपुट निकाल सकते हैं, जो कि मैंने इस कैमरा के साथ एक्सपीरियंस किया। बट अगर बात करूं मैं वीडियो की, अगर आप वीडियोग्राफर बनना चाहते हैं, आप सिनेमेटोग्राफी करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपको फ्यूचर प्रूफ कैमरा चाहिए, तो ये कैमरा आपके लिए ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें फोर के वीडियो का रिकॉर्डिंग ऑप्शन नहीं है। आप इसकी जगह और भी अलग जो कैमराज आते हैं कैनन के या फिर अदर ब्रांड के, वो ले सकते हैं। इसके अंदर गाइस स्लो मोशन और फोर के वीडियो नहीं है, तो कहीं ना कहीं गाइस ये चीज़ आपको ना लिमिट कर देगी। जब आप फ्यूचर में इसके साथ काम करेंगे आपको नया कैमरा तब लेना ही पड़ेगा। तो मुश्किल से एक दो साल बाद सभी फोर के पे शिफ्ट हो सकते हैं आई थिंक, और आज के टाइम में तो फोर के काफ़ी कॉमन हो ही चुका है। तो अगर आप गाइज ये कैमरा जनरल यूज़ के लिए ले रहे हैं, आपको फोटो वीडियो दोनों शूट करनी है बट आपको प्रोफेशनली वीडियो नहीं करनी, तो भी आप ये कैमरा ले सकते हैं। तो मैं एक बार आपको दोबारा क्लियर कर देता हूँ, ये कैमरा फोटोग्राफी में, प्रोफेशनल फोटोग्राफी में काफ़ी कमाल के आप ले सकते हैं, बट प्रोफेशनल वीडियोग्राफी के मामले में थोड़ा सा आउटडेटेड हो चुका है। बट अगर आप जनरल यूज़ के लिए ले रहे हैं, आपको कहीं घूमने जाना है, आप कहीं भी फैमिली का शूट कर रहे हैं या फिर आपको घर के छोटे मोटे शूट करने हैं, तो आप इस कैमरा को ले सकते हैं नो डाउट। या फिर आप यूट्यूब वीडियोस बनाना चाहते हैं तो भी आप इस कैमरा को ले सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब पे भी आज के टाइम में काफ़ी हद तक लोग फुल एचडी देखते हैं। मुझे नहीं लगता गाइस फोर के वीडियो काफ़ी सारे लोग देखते होंगे। आप मुझे नीचे कमेंट करके बताएं कि जब आप यूट्यूब पे कोई भी वीडियो देखते हैं तो क्या आप फोर के में देखते हैं या फिर फुल एचडी में देखते हैं, ये मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि मेरे को भी आइडिया हो जाए कि जो ऑडियंस है वो ज़्यादा क्या देखती है। तो, तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है ये भी। तो नीचे गाइस कमेंट में ये चीज़ ज़रूर बताना। इसके अलावा गाइस अगर मैं इस कैमरा की बात करूँ यूज़ करने के मामले में कि यूज़ करने में कैसा है, हैंड जोन कैसा है, तो काफ़ी कमाल का है। मतलब डीएसएलआर की फील प्रॉपर आती है, ऐसा नहीं है कि आपको छोटा कैमरा लगेगा, मतलब डीएसएलआर हैवी है और आपको मतलब हाथ में पकड़ने पर पता लगेगा कि आपने एक हैवी चीज़ पकड़ी है, कुछ महंगा जो है प्रीमियम चीज़ आपने पकड़ी है। तो इसकी ग्रिपिंग काफ़ी अच्छी है कैमरे की और काफ़ी बढ़िया जो है शूट करने पर फील आता है। तो नो डाउट ये कैमरा ऑलराउंडर कह सकते हैं, ये कैमरा ऑलराउंडर परफेक्ट कैमरा। अगर आपको फोर के वीडियो और स्लो मोशन वीडियो का फीचर नहीं चाहिए तो इस कैमरा में मुझे कोई भी कमी नहीं लगी जब मैंने इसे यूज़ किया। सिर्फ दो चीज़ें जो है मेरे को कमी लगी। तो आप जो है इस कैमरा को ले सकते हैं, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और भी छोटे मोटे फीचर्स I know बहुत सारे हैं जो कि मैंने मिस कर दिए, बट मैं की फीचर्स को हाईलाइट करूँ और जो मैं यूज़ करता था, जो कि मैंने इसमें सबसे ज़्यादा यूज़ किया, मैंने उसके हिसाब से आपको जो है इसका रिव्यू दिया है। हो सकता है इसमें आपको और भी फीचर्स पसंद आए, जैसे कि वाईफाई का फीचर भी है और इसमें फेस डिटेक्शन का फीचर भी है। फोकसिंग में गाइस फेस भी डिटेक्ट कर लेता हूँ, ऐसी कोई फोकसिंग में दिक्कत आती नहीं है। मैंने इससे काफ़ी ज़्यादा जो है यूट्यूब वीडियोज़ बनाई है, तो नो डाउट ये कैमरा काफ़ी बढ़िया है। तो I hope guys आपको काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर होगी होगी सैंपल्स देख के, और ओवरऑल जो है मैंने रिव्यू देख के जो बताया आपको काफ़ी उसे समझ आ गया होगा कि ये कैमरा यूज़ करने में कैसा है। इनकेस गाइज अगर आपके माइंड में कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके हर कमेंट के आंसर देने की। तो ठीक है, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।